अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो अलिफ़ के मुतल्लिक है। अलिफ़ को हम सुलूस स्क्रिप्ट में कैसे लिखते हैं और उसके मेजरमेंट्स बाकी चीज़ें। अब हम पहले अपने कलम को वन ओ क्लॉक पे अलाइन करके अलिफ़ लिखने की कोशिश करेंगे। अब देखिए कैसे। अलिफ़ एक ही स्ट्रोक होता है, इस पे ऊपर दूसरा स्ट्रोक हीलिया का लगता है, जो कि डेढ़ नुक्ता लॉन्ग होता है और एक नुक्ता वाइड होता है। अब आप देख सकते हैं मैं हीलिया को कैसे बनाता हूँ, वीडियो में देखिए। सबसे पहले मैं ऊपर से नीचे की तरफ ला रहा हूँ, फिर मैं टिप से थोड़ा सा इन कॉर्नर्स को ज्वाइन कर रहा हूँ ताकि इसको अच्छे से शेप मिले। हीलिया को बनाने के दो तरीके, या तो हम ऐसे बनाते हैं या तो हम रिस्ट को ही फ्लिक करते हैं और वैसे भी बन जाता है। अब कुछ लोग एक्सपर्ट होते हैं वो रिस्ट को फ्लिक करते हैं, कुछ लोग उतने एक्सपर्ट नहीं होते वो रिस्ट को फ्लिक नहीं कर पाते। अलिफ एक वर्टिकल लेटर है, लेकिन वर्टिकल लेटर के होने के साथ साथ ये पूरा परफेक्टली वर्टिकल नहीं है, थोड़ा स्लाइटली स्लांटेड है। पहले ऊपर से राइट की तरफ जाता है, फिर नीचे डेढ़ नुक्ते या एक नुक्ते की लेंथ पे लेफ़्ट की तरफ वापस आता है रिस्ट मूवमेंट से। तो ये पूरा स्ट्रेट नहीं होता, थोड़ा स्लांटेड होता है। पहला स्ट्रोक बिल्कुल ऊपर से नीचे की तरफ आता है, राइट साइड राइट साइड की तरफ थोड़ा सा टिल्ट करके, थोड़ा सा स्लाइटली टिल्ट करके राइट साइड की तरफ आता है। फिर एक या डेढ़ नुक्ते की लेंथ जब रहती है अलिफ में तो वहाँ पे रिस्ट से स्लाइट शिफ्ट होता है लेफ़्ट की तरफ। अब जो मैं मेजरमेंट्स देने जा रहा हूँ ये आप पहले भी दे सकते हैं। इट्स बेटर कि आप पहले ही मेजरमेंट्स दें, उससे आपको अंदाज़ा रहेगा कि आपको कितना लॉन्ग लेना है, कौन सा स्ट्रोक कितना बड़ा लेना है, वो आपको अंदाज़ा रहेगा। और यहाँ पे मेरा अलिफ थोड़ा बड़ा हो गया, इसलिए मुझे वो नुक्ते मैं थोड़ा दूर दूर डाल रहा हूँ, अदरवाइज़ आपको इक्विडिस्टेंट नुक्ते डालने हैं। सात नुक्तों का अलिफ है तो आपको सात नुक्तों की लेंथ देनी। अब मैं इनको मार्क करूँगा। आप देख सकते हैं मैंने ऊपर हीलिया की जगह पे मार्क किया हुआ है, यानी हीलिया डेढ़ नुक्ते का है, फिर रेस्ट अलिफ साढ़े पाँच नुक्ते का है। अलिफ की फ्लेक्सिबिलिटी वैरी करती है, अलिफ ग्यारह नुक्ते भी बड़ा हो सकता है और पाँच नुक्ते भी हो सकता है, वो फ्लेक्सिबिलिटी में कोई इशू नहीं है। और ये बिल्कुल आप तक है कि आप कैसे इस्तेमाल करना चाहते हैं और आपकी calligraphy स्किल्स डिटरमाइन करते हैं कि आप हरूफ को कैसे इस्तेमाल करेंगे अंडर रूल्स। और दूसरी चीज़ आप देख सकते हैं मैं अलिफ़ को कैसे बनाऊंगा। अगर आप लंबा स्ट्रोक नहीं दे सकते तो आप अलिफ़ को तोड़ के लिख सकते हैं, जैसे दो स्ट्रोक्स में। तो ऐसे करके आप एक स्ट्रोक वो वाला दे सकते हैं जो स्ट्रेट आपको राइट साइड की तरफ लेना है, फिर जो आपको डेढ़ नुक्ता या दो नुक्ता या एक नुक्ते वाला स्ट्रोक लेफ़्ट साइड की तरफ लेना है लास्ट पे, वो आप दूसरे पार्ट में दे सकते हैं। और फिर हीलिया आप कलम की टिप से भी बना सकते हैं और रिस्ट मूवमेंट से भी बना सकते हैं, वो बिल्कुल आप पे डिपेंड करता है आपकी स्किल्स कैसे हैं, आपको अगर आता है तो आप बना सकते हैं।
अब ये पूरा डिपेंड करता है आपके स्किल्स पे, पे आप पहले हीलिया लिखेंगे या वो पहला स्ट्रोक देंगे या दूसरा स्ट्रोक। डिफरेंट चीज़ें होती है। कभी कभी मैं भी क्या करता हूँ, मैं कभी कभी कोई स्ट्रोक ऊपर से ही नीचे ले आता हूँ एंड इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है but conventional conventional way is always better. तो कन्वेंशनल तरीके से ही चलना चाहिए। और हाँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे अलिफ मैं कैसे लिख रहा हूँ। मैं डिफरेंट डिफरेंट तरीक़ों से अलिफ लिख रहा हूँ। पहले मैंने सीधे लिखा, फिर मैंने तोड़ के लिखा, फिर मैंने पहले हीलिया लिखा और नाउ अब मैंने रिस्ट वाली मूवमेंट से हीलिया बनाया। हाल ये सही नहीं बना बट बना सकते हैं, रिस्ट वाली मूवमेंट से भी हीलिया बन सकता है। इसमें पूरा ख्याल रखने की ज़रूरत है कि अलिफ पूरा वर्टिकल नहीं है, परफेक्टली वर्टिकल नहीं है, तो थोड़ा सा टिल्ट करके तिरछे तरीके से लिखना है, मतलब स्लाइटली स्लांटेड लिखना है ताकि ये सही हो जाए। आप जूम करके देख सकते हैं। और ये जो मैंने छोटा सा सर्कल डाला है, इट डिनोट्स हाफ नुक्ता, ये हाफ नुक्ते को रिप्रेजेंट करता है। तो कभी कभी हम हाफ नुक्ते को ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं या तो सीधे ट्रायंगल जैसे। तो ये आपने सीखा अलिफ कैसे लिखते हैं और अलिफ के बारे में सारी जानकारी दी मैंने आपको। साथ ही साथ वीडियो देखते रहिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, आगे आगे कनेक्शंस पे भी वीडियोस आएंगे और साथ ही साथ हम सीखेंगे अल्लाह कैसे लिखते हैं, मोहम्मद कैसे लिखते हैं इन लर्निंग फ़ेज़ ही, तो वो बेहतर रहेगा। खुदा हाफ़िज़।